हाय फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे एकदम टिफ़िन के लिए स्पेशल शिमला मिर्च टमाटर की सब्ज़ी। ऐसी टिफ़िन में सब्ज़ी दोगे कि जो आपके हस्बैंड या फिर बच्चों के फ्रेंड्स रहेंगे, वो उनकी सब्ज़ी छोड़ के आपकी सब्ज़ी खाएँगे। तो चलो फटाफट से शुरू करते हैं। एक कढ़ाई में सरसों का तीन से चार चम्मच तेल लिया है, वो गर्म हो रहा है। शिमला मिर्च, टमाटर, हरा धनिया और अदरक लहसुन का पेस्ट। सिंपल सी है इंग्रेडिएंट्स, सुबह फटाफट बन जाएगा। तो थोड़ा सा जीरा, थोड़ी सी राई और थोड़ा सा हम डालेंगे इसमें हींग, एकदम थोड़ा सा, तो खुशबू बहुत अच्छी आएँगी और अच्छा भी रहता है हींग खाना। तो उसके बाद हम डालेंगे इसके अंदर अदरक लहसुन का पेस्ट। अदरक लहसुन का पेस्ट आप बनाकर भी रख सकते हो पंद्रह बीस दिन के लिए। उसका recipe आपको मेरे चैनल पे मिलेगा, बहुत आसान और बहुत इजी recipe है वो। वो ट्राई देखना बना के कैसे बनता है। तो उसके बाद हमने इसमें डाला थोड़ा सा हरा धनिया। हम इसको अच्छे से एक मिनट तक के भून लेंगे। जब वो हो जाएगा तब हम सबसे पहले डालेंगे इसमें शिमला मिर्च। शिमला मिर्च को पकाएँगे हम पाँच से सात मिनट चलाते हुए। मैं वीडियो फास्ट में लेके जा रही हूँ। पाँच से सात मिनट बाद जब हल्का शिमला मिर्च नरम पड़े तब उसमें हम डालेंगे नमक। ठीक है, नमक डालने के बाद और शिमला मिर्च को थोड़ी देर पकने देंगे और जब वो पकेंगी उसके बाद उसमें डालेंगे हल्दी। हमारे नॉर्मल मसाले डालने हैं हमको, बट इस तरीके से बनाओगे तो एकदम अलग स्वाद आएगा। हल्दी, मिर्ची और दो चम्मच धनिया पाउडर। जो मसाला है वो बनेगा धनिया पाउडर से। मसालेदार सब्जी अच्छी लगती है। टिफ़िन में एक तो रोटी ठंडी होती है, सब्जी अच्छी रही तो मज़ा आ जाता है। जब सारे मसाले दो मिनट के लिए पकने के बाद हम इसमें डालेंगे टमाटर। वीडियो फास्ट में जा रहा है पर आप जो प्रोसेस में बता रही हो वो कंटिन्यू करना। इसे तीन से चार मिनट अच्छे से पकाए और जब सब्जी अच्छे से मिक्स हो जाए, पक जाए, तब हम इसमें डालेंगे दो चम्मच मूंगफली का भुना हुआ मूंगफली का कुट्टा। इससे क्या होगा, सब्जी में मसाला भी अच्छा बनेगा और सब्जी में टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा। और अब हम इसको ढककर पानी रखी हुई प्लेट पे ढककर अच्छे से पकाएँगे जब तक कि टमाटर शिमला मिर्च अच्छे से गल जाएँगे तब तक। उसके जब ये अच्छे से देखो अभी अभी अच्छे से बन रही है सब्जी, अभी हम थोड़ी देर और इसको ढककर पकाएँगे और जब ये थोड़ी सी अच्छे से पक जाएँगी पूरी तब हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी मिठास, क्योंकि टमाटर होते हैं खट्टे और उसमें थोड़ी सी मिठास जब आ जाएँगी तो सब्जी का स्वाद ही बढ़ जाएगा। पर कभी भी शक्कर जो है, मिठास है, गुड़ डालो या आप शक्कर डालो, वो हम सबसे आखिरी में डालेंगे, नहीं तो टमाटर अच्छे से पकेंगे नहीं। कोई भी चीज़ पकने के बाद मीठा ऐड करें। तो इसमें मैंने डेढ़ चम्मच इतनी शक्कर डाली है। आप गुड़ भी इस्तेमाल कर सकते हो या आप हनी भी इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है, वो अपनी अपनी पसंद है, बट स्वाद एकदम लाजवाब आएगा। और पाँच से सात मिनट पकाएँगे सब्जी को और अब हमारी सब्ज़ी रेडी है। बढ़िया से हरा धनिया डाल के टिफ़िन में रोटी चपाती के साथ में सर्व करेंगे। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक कीजिए और टिफ़िन रेसिपीज़ ज़रूर देखिए, ट्राई कीजिए। अच्छी लगी तो कमेंट कीजिए। Thank you for watching. Bye, फिर मिलेंगे।